Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं MCQs On Flora Of J&K UT। So friends, आज के इस वीडियो में हम करेंगे scientific name of trees. Okay, तो कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना अगर jkssb exam की तैयारी कर रहे हो। सो गाइस, मैं आपको बता दूं ये हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि स्टॉक असिस्टेंट वाले बच्चे हैं वो बोलेंगे कि सर हमारे सिलेबस में फ्लोरा फना नहीं है। मैं आपको बता दूं क्योंकि आपके सिलेबस में डायरेक्ट सब्जेक्ट है ज्योग्राफी, ठीक है। ज्योग्राफी जो है उसके अकॉर्डिंग आपको ये सारी की सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, क्योंकि जो आपकी ज्योग्राफी है उसमें आपको नेशनल पार्क भी पढ़ने हैं, ठीक है, नेशनल पार्क भी पढ़ने हैं और आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी पढ़नी है। सो गाइस, ये जो ज्योग्राफी है इसके अंदर आपका बड़ा कुछ आता है। जब मैं आपको वो ज्योग्राफी इसको, अ, डिकोड करेंगे हम इसको एफ ए का एग्ज़ाम के बाद हम, अ, स्टॉक असिस्टेंट का सिलेबस, वाइल्ड लाइफ गार्ड का, वेटरनरी फार्मिस्ट का जो हमारा रुका हुआ है उसको हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, विद प्रैक्टिस के साथ। प्रैक्टिस भी आपकी होती रहेगी डेली बेसिस पे, और एफ ए का एग्ज़ाम एक बार हो जाता है उसके बाद हम ये चीज़ें कंटिन्यू कर देंगे। जूनियर असिस्टेंट का हो जाता है, ठीक है, पटवारी वगैरह इनके एग्ज़ाम हो जाएंगे, उसके बाद हमारा सिलेबस स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो प्रैक्टिस के लिए आपको कहीं नहीं जाना, आपको सब कुछ यहीं पे मिलेगा, वो भी without any paying any cost. तो आज के इस वीडियो में साइंटिफिक नेम्स ही हैं, बाकी, अ, नेक्स्ट लेक्चर हमारा हो सकता है कि हमारा लेक्चर जो होगा वो पुलवामा डिस्ट्रिक्ट पे हो। कहने का मतलब पुलवामा और शोपियां जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनके एमसीक्यूज, ठीक है, सेवन्थ लेक्चर होगा आज। तो ये है आज का हमारा टॉपिक, यहाँ पे आप नाम पढ़ सकते हो गाइस। और इस वीडियो में हम करेंगे 15 क्वेश्चन, ठीक है, साइंटिफिक नेम चीज़ें सीखेंगे, नया नया कुछ सीखेंगे। तो सो गाइस, जैसे कि हम आपको पता है कि हमने इसका थ्योरेटिकल पोर्शन जो वो कर दिया है, यानी कि कहने का मतलब कि अगर आपने अभी तक ये फना के बारे में नहीं पढ़ा है दोस्तों, जो स्टॉक असिस्टेंट वाले बच्चे हैं उनको भी ये लेक्चर करने ही करने हैं कंप्लीट, क्योंकि ये चीज़ें भी उनको एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो उसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर आपको ये थ्योरेटिकली पोर्शंस देखना होगा, आप क्या करें, आप यूट्यूब पे सर्च करें फना पार्ट 1 करके, ठीक है, फना पार्ट 1 करोगे जिसमें आपको हमारा फना वाला, सॉरी फना, हाँ फ्लोरा एंड फना का पार्ट 1 करोगे तो आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो थोड़ा एक मिनट, चलिए ठीक है, करना क्या है, फना सॉरी फ्लोरा, फ्लोरा पार्ट 1 करना है, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन, चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। Goddess of the flower is known as, goddess of the flower is known as.
Goddess of the flower is known as, किसको बोला जाता है goddess of the flower of known as? बताइए जरा जल्दी से। फ्लोरा को बोला जाता है, फना को बोला जाता है, या फ्लोरा फना, या दो, इन सभी को बोला, नन, या किसी को नहीं बोला जाता है। सो गाइस जो गॉडेस ऑफ द फ्लावर है वो बोला जाता है आपका फ्लोरा को, ठीक है, फ्लोरा को गॉडेस ऑफ द फ्लावर बोला जाता है। Scientific name of chinar tree, chinar tree का आपसे साइंटिफिक नेम पूछ रहे हैं, जल्दी से बताओ क्या नाम है। और लास्ट में सभी बच्चे अपना स्कोर ज़रूर बताएंगे। क्या वो मैलस पुमिला है, प्लांटियस ओरिएंटल्स है, या फिर प्रोनून्स है, या फिर नन है? बताएं ज़रा जल्दी से। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका बी है, ठीक है, प्लांटियस ओरिएंटल्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है scientific name of pine tree. Pine tree का आप आपसे साइंटिफिक नेम पूछ रहे हैं, जल्दी से बताएं पाइन ट्री का साइंटिफिक, अगर किसी को पता है तो पाइन ट्रीज का साइंटिफिक नेम क्या है तो जल्दी से बताएं। क्या वो मालवस पुमिला है, प्रोनून्स है, या फिर पाइनस रॉक्सबुर्गी है? बताएं जरा क्या नाम है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है आपका पाइनस रॉक्सबुर्गी, ठीक है। जो ये आपका पाइन ट्री है ना, इसको बोला जाता है कि एंशिएंट टाइम में, एंशिएंट टाइम में इसको यूज़ किया जाता था फॉर कंस्ट्रक्टिंग हाउस। ज़रूरी नहीं है स्टॉक एस्टन वाले वाइल्ड लाइफ गार्ड वाले की फना पार्ट टू ही देखे, सिर्फ नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखे, आपको ये चीज़ें भी देखनी है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन आपका यहीं से बन सकता है। मे बी बिल्लो ट्री वाला एक क्वेश्चन पूछा भी गया था jkssb क्लास फोर्थ में। Scientific name of silver fir, silver fir का साइंटिफिक नेम क्या है? क्या वो एबिस एल्बा है, एबिस कॉनकोलर है, एबिस है, या फिर पीशा एबिस है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। तो जो सिल्वर फिर होता है, इसकी जो, अ, ट्रीज़ की जो हाइट्स होती है वो होती है गाइस, अ, सिक्सटी मीटर तक होती है। और जो इसके लीव्स होते हैं ना, यानी कि कहने का मतलब पत्ते जो होते हैं, वो ट्रीट मिल्ड करते हैं हेडेक और मेंटल स्ट्रेस जो हमारा होता है उसको, उससे हमें रिलीफ देते हैं। और इसका साइंटिफिक नेम है एबिस एल्बा, इसका साइंटिफिक नेम है। गाइस इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Scientific name of walnut tree, walnut tree का साइंटिफिक नेम क्या है? तो जो वॉलनट जो ट्री होता है, मैं आपको बता दूं, जो उसकी बार्क होती है, जो कश्मीर से बच्चे हैं उनको सभी को पता होगा, जो बार्क होती है यानी कि छिलका जो होता है वो यूज़ किया जाता है क्लीनिंग टीथ के लिए, ठीक है, क्लीनिंग टीथ के लिए।
तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो आपका है, ये तो नहीं होगा, हमने ये पढ़ लिया है, वो है आपका जुगलांस। क्या है? जुगलांस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है scientific name of willow trees. Willow trees का जो यूज़ होता है मैंने आपको बता दिया, जो कश्मीरी, अ, कश्मीर में होता है, ये कश्मीरी विलो ट्री बोला जाता है इसको। और ये यूज़ किस लिए होता है? ये आपका बैट्स के लिए होता है, यानी कि बैट्स जो क्रिकेट्स बैट्स होते हैं उनके लिए। और आपका ये हॉकी स्टिक्स जो होती हैं, हॉकी स्टिक्स वगैरह उनके लिए यूज़ होता है, ठीक है, उन सब के लिए यूज़ होता है। तो इसका साइंटिफिक नेम की अगर बात की जाए तो साइंटिफिक इसका नेम है सैलिक्स, ठीक है। B option is the correct option. Scientific name of cherry tree. अब बोल रहा है कि चेरी ट्री का साइंटिफिक नेम क्या है? सैलिक्स है, प्रून्स है, प्रूनोस एबिम है या फिर नन है? बताएं ज़रा जल्दी से चेरी ट्री का। तो चेरी ट्री का जो साइंटिफिक नेम है वो आपका प्रूनोस एबियम है, ठीक है। और ये अबेंडेंस मतलब की ज़्यादा मिलता है कश्मीर में। Scientific name of apple tree, apple tree का साइंटिफिक नेम क्या है? Sir Jonathan, no sir Jonathan तो सर ये एक एप्पल की टाइप है। रेड डिलीशियस भी सर एप्पल की टाइप है। क्या मालूस पुमिला? Yes is the right option, C is the correct option. Scientific name of almond tree, almond tree का साइंटिफिक नेम क्या है? क्या आप मैलू, मैलुस पुमिला सर ये एप्पल का है, प्रूनून्स है सर, प्रूनून्स तो नहीं है। सैलिक्स सर किसका था? सर सैलिक्स आपने बताया ये था आपका, अ, बिलो ट्री का, तो ये भी नहीं होगा, तो राइट ऑप्शन आपका प्रूनून्स हो जाएगा, ठीक है। साइंटिफिक नेम ऑफ सैफरन, ये क्वेश्चन भी शायद एग्जाम में कई बार पूछा गया है और जाएगा भी, जा सकता है। Crocus sativus. सो गाइस आप इन क्वेश्चन को लाइटली मत लेना, लाइटली मत लो, क्योंकि कहने का मतलब ये होता है कि अगर आपको ट्वेंटी क्वेश्चन आ रहे हैं ना जे एंड के से, तो हो सकता है आपको उसमें से दस ईजी हो, जो अपने ऊपर ऊपर से पढ़े हो वो हो, तो दस हो सकता है थोड़ा डीप कंसेप्ट हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो जाए कि क्वेश्चन ईजी ना आए। Scientific name of deodar tree, deodar tree का साइंटिफिक नेम क्या है? सीड्रिस द्योदारा है, देवदारू है, या बोथ है, या नन है? बताएं ज़रा जल्दी से इसका आंसर। तो साइंटिफिक जो नेम है देवदार ट्री का वो है आपका सीड्रिस द्योदारा, ठीक है। उसके बाद आता है कि which of the following tree is known as a woods of the good. Woods of the god किसको बोला जाता है? कौन से ट्री को? वालनट ट्री को, चिनार ट्री को, देवदार को, या फिर नन को? तो वो बोला जाता है आपका, जल्दी से आंसर बताएं इसका क्या आंसर है। वुड्स ऑफ द गॉड किसको बोला जाता है? वो आपका देवदार ट्री को बोला जाता है, ठीक है। After that next question, J and K state forest policy establish in which year? J and K जो स्टेट फॉरेस्ट पॉलिसी थी वो किस ईयर में एस्टैब्लिशमेंट हुई थी? क्या टू थाउजेंड टेन में हुई थी, नाइनटीन सेवेंटी एट में, एटी एटी थ्री में या नन में? तो ये एस्टैब्लिश हुई थी टू थाउजेंड टेन में, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है इसके रिलेटेड भी।
क्योंकि jkssb ऐसे ही क्वेश्चन पूछती है आजकल। J and K state forest corporation established in which year? J and K state forest जो कॉर्पोरेशन था, कॉर्पोरेशन था वो किस ईयर में एस्टैब्लिश किया गया? 1987 में, 78 में, 99 में या 80 में? तो ये जो एस्टैब्लिशमेंट इसकी जो हुई थी वो हुई थी आपकी 1978 में। अब आपको कितने क्वेश्चन आते थे मुझे लास्ट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। 15 question. Which of the following tree is known as king of tree? तो वो बोला जाता है आपके किस ट्री को? एलमोंड के ट्री को नो, एप्पल के ट्री को नो, देवदार को सर इसको बोला जाता है वुड्स ऑफ the God's, अभी बताया। तो जो होता है ना king of trees in Kashmir, तो वो है आपका चिनार ट्री, ठीक है। तो इनके रिलेटेड भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं गाइस, ठीक है। तो वो बोला जाता है आपके चिनार के ट्री को, ठीक है। सो गाइस ये थे 50 M T M C Qs। अगर आपको अच्छे लगे हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। गाइस हमने बहुत सारी पी डी एफ्स प्रोवाइड की हुई है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, अगर आप फाइल्स पे क्लिक करते हो तो आपको दिख जाएंगी। डिस्ट्रिक्ट वाइज हमारी चल रही है, अभी तक मैं आपको बात करूँ तो I think हमारी 6 डिस्ट्रिक्ट हो चुकी हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज। अगर एम सी क्यूज़ की बात करूँ तो एम सी क्यूज़ की अभी हमारी सेवन्थ लेक्चर हमारा अपकमिंग है अभी, ठीक है। यानी कि उसके बाद रहती हैं सिर्फ आपके 3 लेक्चर जिसमें हम 6 डिस्ट्रिक्ट को कवर करेंगे। सो गाइस इन होप सो इनमें से कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं एग्जाम में, यूनियन असिस्टेंट के एग्जाम में। तो गाइस, अ, मेरे ख्याल में तो डिटेल हिस्ट्री पढ़ना अच्छा रहता, क्योंकि ये मैं, अ, स्पेशल कोर्स लाया है जो एम सी क्यूज़ का यूनियन असिस्टेंट के एग्जाम के लिए। जैसे ही हमारी ये टेन, अ, 20 डिस्ट्रिक्ट हमारी कंप्लीट हो जाएंगी, इसको टाइम लगेगा अभी, ये फरवरी तक भी सीरीज़ जा सकती है। अ, इसको क्या होगा कि इसका जो फिर देखेंगे जो एम सी क्यूज़ हमने इस सीरीज़ में नहीं करवाए उसके लिए एक लेक्चर लाएंगे जिसमें हमारे 50 तक एम सी क्यूज़ अगर जाते हैं तो जितने भी जाएंगे जो हमने ऐड नहीं किए होंगे उनको हम आपके, आपके सामने लेके आएंगे कि ताकि जो आने वाले एग्ज़ाम होंगे यानी कि वाइल्ड लाइफ गार्ड का होगा, स्टॉक असिस्टेंट का होगा। अब देखो जे के पी एस आई के अगर मैं बात करूँ, जे के पी एस आई का जो एग्ज़ाम है उसका सिलेबस भी मैंने किसी दिन डिस्कशन करना है गाइस, क्योंकि उसमें भी चीज़ें बड़ी हैं। देखिए उसमें तो अगर मैं बात करूँ तो जे एंड के का कुछ भी नहीं है देखने को, अगर बात की जाए तो जे एंड के का आपको कुछ भी नहीं है वहाँ पे, ब-, सिवाय आपको जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के, ठीक है ना। तो उसमें जे एंड के की हिस्ट्री दी हुई है, ना तो टूरिस्ट डेस्टिनेशन प्लेसेस है, ना फ्लोरा फना है, ना ज्योग्राफी है, ना हिस्ट्री, कुछ भी नहीं है। आपको सिर्फ जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पढ़ना है, यानी कि पूरा आपको जो सिलेबस है वो इंडिया बेसिस पे पढ़ना पड़ेगा। और वर्ल्ड की ज्योग्राफी है, सोशल इकोनॉमी, यानी कि पीएससी कहीं ना कहीं अगर मैं बात करूं जो उनका सिलेबस है वो अकाउंट असिस्टेंट की तरह है और पीएससी का जो एग्ज़ाम होता है प्री उसकी तरह है, ठीक है। सो देखते हैं। और इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो क्योंकि, अ, कट ऑफ इतना ज़्यादा भी नहीं जा सकता है उसका, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि 150 में से वो होगा, स्कोर होगी आपकी, तो क्वेश्चन तो 120 है, अब देख लो किस हिसाब से वो क्वेश्चन को प्रे-, अ, मार्क्स देंगे, ठीक है।
तो देखो, अगर मैं, उन्होंने बोला था कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिस टाइम उन्होंने सिलेबस के थोड़े थोड़े कंपोनेंट का इशारा किया था, उन्होंने कुछ कंपोनेंट्स दिए थे, ठीक है। तो उन्होंने छः कंपोनेंट्स दिए थे, कंपोनेंट्स अब ज़्यादा हो चुके हैं अगर मैं बात करूं तो। उन्होंने बोला था कि जो हम रिटर्न में, ध्यान से मेरी बात सुनना जो भी जेकेपीएसआई वाले स्टूडेंट है, रिटर्न में जो हम यहाँ पे वैकेंसी सेलेक्ट करेंगे वो सिक्स टाइम होगी। सिक्स टाइम किससे होगी? रिटर्न में जो बच्चे सेलेक्ट करेंगे वो सिक्स टाइम होगी फाइनल सिलेक्शन के। फाइनल सिलेक्शन में अगर अब उस टाइम तो आठ सौ थे, अब बारह सौ हैं, ठीक है, बारह सौ बच्चा है फाइनल सिलेक्शन में अब, ठीक है। अब आप सोचो कि सीधा कट्टा आप डेढ़ सौ से तो भी ज़्यादा बन सकता है सर, ये वन ट्वेंटी वन थर्टी इस तरह से जा सकता है। अब सोचो कि सिक्स टाइम सिलेक्शन होगी तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो आप, कितना होता है, ठीक है ना। तो ये होता है आपका सेवेंटी टू। तो यानी कि लगभग लगभग इतना बच्चा जो होगा वो क्वालिफाई करेगा रिटर्न एग्ज़ाम को। अब अपनी अपनी वैकेंसीज देख लो, अगर जिनकी अगर फिफ्टी परसेंट है तो आप देख लो आपकी कितनी हो सकती है। जनरल वालों की पूरी तो सिक्स हंड्रेड है, यानी कि फिफ्टी परसेंट वाली वैकेंसी इनको दी है, तो आप देख सकते हो छत्तीस सौ प्लस छत्तीस सौ बच्चा इसमें सिलेक्शन लेगा, यानी कि रिटर्न में। तो उसके बाद देख सकते हो कितना आपको सिर्फ छः सौ पे आना है, समझ रहे हो, ठीक है। बाकी जो एससी वाले हैं उनकी कितनी नाइन्टी फोर हैं, तो कर लो छः के साथ मल्टीप्लाई, क्योंकि जे के एस उस टाइम, ये मैं jkssb की बात नहीं कर रहा हूँ, होम डिपार्टमेंट ने खुद बोला हुआ था। अगर आप, आपके पास अगर वो नोटिफिकेशन है उसको रीड आउट करो, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। Bye bye, take care.